तो दोस्तों गुट मॉर्णिंग वेलकम टो माई न्यू ब्लोग स्वागत है आप सभी का एक और नए ब्लोग वीडियो में तो दोस्तों अभी सुबा का टाइम हो रहा है और अभी बज़े सुबा के आठ और लग भी नहीं रहा है सुबा के आठ बज़े क्योंकि बहुत ज् यह थोड़ा थोड़ा और सुचते हैं कि हम चूले पर खाना बनाएं पर बनाएंगे कैसे क्योंकि पार बारी सो रहा है तो सुचते हम गैस पर बना लेते हैं तो अभी यह तो बनाने को कोई संभव नहीं है तो अभी चलते हैं गैस के और और अभी वहां से बनाते हैं क्या जो साथे मोसा में यहां है पूरा जिगर बादल बादल है इनल आलू का खेट रिखी तो दोस्तों यहां पर तो खाना बंद नहीं पाएगा तो अभी चलते हैं गैसकी और घर तो दोस्तों यहां पर मेरा जो है चाय बन के खतम ब्योच का इधर हम आलू छील के रखे हुए हैं क्योंकि बनाएंगे आज आलू और घर का जो हता है ने बड़ी वही बनाएं तो दोस्तों पहले हम आलू को धो लेते हैं वहां से उसके बात उबलने के लिए गिर भी गए तो दोस्तों हम आलू के अच्छी तरह साफ कर लिए हैं देखें यहां पर दिखरा होगा आप लोगको तो यहां पर देखें अच्छी तरह साफ कर लिए हैं और ग्राइस आउट करके अब इसको चोहाते हैं तो दोस्तों अभी हम देखे यहां पर लगा रहे हैं आटा और इधर हम चड़ा दिये हैं आलू तो यहां पर हम लगा रहे हैं आटा यानि सान रहे आटा हम लोग कि इधर सानना वादस को अब दोस्तों गुड मोर्णिंग अभी देखे तर क्या हो रहा है किकर रहे हम बनोड़िया बोर्सी जला रही है ऐदर बोर्सी में जल गया है सारा अलू पग गई नहीं सीजा है मम्मी और की अग्णी अधर अलू पका रही है इधर दुकान और अधर ढ़ेखिया पूरा जो सब्दोस्तों यहां में काले कन देखिव कर लिया और फले कि यहां रहर तो दोस्तों यहले की बड़ी फॉअदुका थोटा आशा अपने लिकार मसाला भी हम जर लिकड़ी कर लिये तो तो चलिए पहले को बनाते हैं मिलते हैं तो दोस्तों अभी नास्ता बनका होगा voulez बश्दाइए बइसा बना लोटी डीटित कि यह मेरे लिए नास्ता बन के ओगे रेड़े अभी हम लोग खाएंगे नास्ता आग के पास बैठ करके बोरसी बेड़े तो दोस्तों नास्ता आ गया है और यहां पर हम लोग बोरसी में ताफेंगे गोंध्यायत में बोरसी को तफना पड़ता है क्योंकि जब ज्धादा तो दोस्तों अभी हम लोग जा रहे हैं थोड़ा सा वीडियो सुट करने के लिए क्योंकि कल है इंडिपेंडेंस दे तो यहां पर यहां से थोड़ा दूर तो दोस्तों अभी हम लोग चलते थोड़ा से उधर थोड़ा यहां पर नजदिक है तो यहां पर थोड़ा से चलते थोड़ा से दोस्तों अभी हम लोग यहां तक आचुके हैं अभी और थोड़ा दूर जाना है अभी बहुत थंड़ा है बहुत थंड़ा हुआ चलना यहां तो दोस्तों अभी हम आचके यहां पर सर्सों का जहां पर ज्यादा खेत है यह देखने भी बहुत अच्छा लग रहा है और आगे चलते थोड़ों सा तो अभी हम लोग आ गए हैं उदर से घुमके सर्सों के खेत तरफ से घुमके आगे हैं घहर अभी हो गया था साम ठंडा जादा लग रहता है जादा चंडा लग रहा था अधर आज पूरा एक्टम तिरंगा लूख में देखिए खुसी को तो दोस्तों अभी साम का टाइम हो गया और इधर खुसी बना रहे है चाय ने चाय बन रहा है चाय पत्ति तो देवे ने किया चाय पत्ति खुले गाता है लाकी कॉसी करना नियुक्त है तो डोस्तो चाय आभी बनके हो गया रेडी कॉम मम्य चाय पिए यहां पर बेरा चाय यहां रखो तो दोस्तों चाय बन गया अग्दम तो दूपन फिए ऑगी नहीं दूसतो चाय बहुत कर्म भी लुग सASONशिक है आपने उसका गराम है तो गरम है ना विस्कीट और चाह खा रहे हैं अभी रोटीन खाया है तो दोस्तों भी रात के बज गए आठ और रात का खने दर निकल के होगा इस रोटी और सब्जी बंदा को भी का सब्जी तो दिखाते हैं को क्या-क्या है और निकल के हो गया है रेडी इधर चैसे वरा रिफजी इधर हो रात पाद गराम और जाते भी मम Nay को जगाएंगे उठिये पानी गरम हो गया खाना निकल गया है तब मम्मी उठ गई है इधर पानी भी आ गया है गरम गरम क्योंकि ठंडी है तो पानी तो गरम पीना पड़ेगा और निचे है देशी बॉर्सी निकल यह निचे से यह रहा आग क्योंकि ठंडी जादा है थाम लोग को खाना काते समय आग अपना पड़ता है पार पूरा बढ़ फो गया है तो दोस्तों खाना आच चुका है यहां पर मम्मी कुआणा तो यहां पर हां दो रहे हैं रूमे में कल्छूल से खाएंगे कल्छूल खाने ने डिए तो दोस्तों खाना आ चुका है यह मम्मी के लिए यह हम लोग के लिए तभी खाते हैं खाना मुस्त कौनी थंदा हो गया है दोस्तों हम लोग अभी सब मिलके पूरे खाना खा रहे हैं फिर मिलता है खाने के बाद तो दोस्तों अभी खाना पीना सब हो चुका है ब्रात के इधर मम में सोई हुई है अधर हम लोग सोएंगे आज कब लोग तक के यह पेंड करते हैं तक के लिए बाइबाइबाइब